सभी को नमस्कार दोस्तों, आज एक नए मोटिवेशन और एक नए जुनून के साथ मैं आपको स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Sanath easymind tutorials पर। तो आज फ्रेंड्स, जो भी इस चैनल पर नए हैं आप सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल बटन को दबा लीजिए और वीडियो को पूरा देखिए। पूरा देखे बिना वीडियो को मत जाइए फ्रेंड्स, और वीडियो को पूरा देखिए एवं लाइक बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिए। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं ICCR Indian Council for Cultural Relations, इसका एग्जामिनेशन के लिए नोटिफिकेशन निकला हुआ था, जिसका कि दो दिन पहले नोटिफिकेशन आ गया है कि इसका एग्जामिनेशन कंडक्ट होने वाला है, जो कि इसी मंथ को होगा फ्रेंड्स। तो देखिए अभी फ़िलहाल में आपका एग्ज़ामिनेशन हो, हो रहा है, मतलब एग्ज़ामिनेशन का सिलसिला धीरे धीरे स्टार्ट हो रहा है फ्रेंड्स। तो आप जो भी एग्ज़ामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं पूरे लगन से कीजिए। जिन लोगों ने भी इस फॉर्म का एप्लीकेशन भरा हुआ था उन लोगों के लिए सुनहरा मौका आ चुका है और दस्तक दे चुका है फ्रेंड्स। हमेशा याद रखिए, फुल मोटिवेटेड रहिए, अंदर से मोटिवेशन रखिए अपने आप को, तभी आपको पढ़ने का मन और रुतबा बना रहेगा हमेशा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस के बारे में जो कि इन्होंने रिलीज़ किया है बच्चों के लिए, स्टूडेंट्स लोगों के लिए जो कि एग्जामिनेशन देंगे। और इस वीडियो में मैं ये भी करूँगा डिस्कशन की लास्ट मिनट स्ट्रैटेजी क्या हो सकता है आपका। बहुत इंपॉर्टेंट है लास्ट मिनट स्ट्रैटेजी दोस्तों, और मौका मत जाने दीजिए हाथ से। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ वेबसाइट पर, जहाँ पे भी, जहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए अभी चलते हैं वेबसाइट पर। ये देखिए फ्रेंड्स, ये खुल गया आपका वेबसाइट। अगर आप खोलेंगे वेबसाइट को अपने मोबाइल पर, एंड्रॉयड फ़ोन पर, तो आपको कुछ इस तरीके का दिखेगा। आप इसको ओपन करके डेस्कटॉप साइट, ये देखिए यहाँ पे डेस्कटॉप साइट में कर लेना। इसके बाद आप जब कर लेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा, क्योंकि इसको डेस्कटॉप साइट साइट पे नहीं करने से ये डाउनलोड नहीं होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अभी देखिए यहाँ पे जो आपको दिख रहा होगा ये सारे एडवर्टाइजमेंट है। तो ये जो आपको दिख रहा है ना यहाँ पे कि ICCR चौथा नंबर पॉइंट देखिए, number point four, recruitment examination at ICCR for various posts. ठीक है, ये देखिए, और ये वाला पॉइंट देखिए दूसरा नंबर जो कि इंपॉर्टेंट है, एडमिट कार्ड रिक्रूटमेंट के बारे में बोला गया है। यहाँ पे एडमिट कार्ड के बारे में गाइडलाइंस दिया गया है। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो आपका ये वाला साइट खुल के आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका ये वाला साइट खुल के आ जाएगा और यहाँ पे लिखेगा, देखिए ऐसे ऐसे लिखेगा आपको स्टेप्स टू डाउनलोड, ये देखिए आप स्टेप्स टू डाउनलोड मैं पढ़ दे रहा हूँ आपके लिए, आपको कैसे कैसे स्टेप्स क्या कहाँ से डाउनलोड करना है, कैसे क्या जाना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे रजिस्टर्ड कैंडिडेट का एक पेज खुलेगा और वहाँ पे जाके आप अपना यूज़र आईडी पासवर्ड देंगे। और इसके बाद मैं आपको बता दे रहा हूँ, क्लिक करके देखिए यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपका ये वाला पेज खुल जाएगा। ये फ्रेंड्स देखिए, अभी थोड़ा नेट ऑफ है मेरा, तो नेट ऑफ है इसलिए नहीं खुल पा रहा है, मैं आपको दिखा दूंगा। फ़िलहाल आपका साइट खुलेगा और साइट खुलने के बाद कुछ गाइडलाइंस आपको दिखेगा, ठीक है, गाइडलाइंस दिखेगा, एडमिट कार्ड खुल जाएगा आपका और गाइडलाइंस दिखेगा। जिन्होंने भी इसके बहुत सारे पोस्ट निकले हुए थे असिस्टेंट में, उसके बाद LDC, junior stenographer, senior stenographer और बाकी काफ़ी सारे एक्सपीरियंस वाले पोस्ट भी थे। तो जिन लोगों ने जैसा अप्लाई किया था जिस पोस्ट में उतना ही लिंक उन, लिंक उनका होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे ऐसे लिखा हुआ है ना, जो जो लिंक था, पॉइंट नंबर सिक्स पढ़िए। अगर किसी ने दो पोस्ट के लिए अप्लाई किया है तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, तो one for the morning batch and one for the evening batch, अलग अलग बैच में आपका एग्जामिनेशन होगा, तो उसके बारे में दिखाएगा, ठीक है। देखिए मैं आपको बता दे रहा हूँ क्या क्या इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस वगैरह है और एडमिट कार्ड के बारे में। ये देखिए, ये आ, मेरे एक फ्रेंड ने जो कि एग्ज़ाम देने जा रहा है उसका एडमिट कार्ड मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो देखिए ये कैंडिडेट्स के लिए इंस्ट्रक्शन दिया है उन्होंने, ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन से देखिए फ्रेंड्स, आप इसको फॉलो करके जाइए। फेस मास्क ज़रूर पहन के जाना है। पहला पॉइंट आपको दिख रहा है, wearing face mask and carrying hand sanitizer is mandatory. Sanitizer अपना लेके जाना, छोटा सैनिटाइज़र जो 50 एम एल का आता है, 50 एम एल का, वो ले लेना और मास्क, फेस मास्क ज़रूर पहन के जाना। और कई बच्चों को मैंने देखा है एग्जामिनेशन हॉल में वो फेस मास्क निकाल देते हैं, मत निकालिए, पूरा फेस मास्क पहन के रखिए फ्रेंड्स। आपका हेल्थ, आपका स्वास्थ्य पहले है, इसके बाद ही एग्जामिनेशन है, ठीक है ना। जो भी एग्जामिनेशन हो रहा है पहले अपना हेल्थ का ध्यान रखें, अपना अपना ख्याल पहले रखें। जीवन ज़्यादा है, ठीक है, जान है तो जहान है, जैसे आपको पता है ना, तो वैसे ही बोल रहा हूँ। तो आपका बिल्कुल भी नज़रअंदाज मत करिए, कुछ भी रिस्क मत लीजिए एग्जामिनेशन के चक्कर में। एग्जामिनेशन देने जाइए, बिल्कुल कूल होके जाइए, मोटिवेटेड होके जाइए, पॉजिटिव होके जाइए। लेकिन जैसा चल रहा है अभी कोविड का केसेस कम होने का नाम नहीं ले रहा है, तो आप अपना ध्यान बिल्कुल रखिए, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए इसके बाद क्या लिखा है, इन्होंने साफ साफ लिख दिया है, no candidate will be allowed entry inside the examination without face mask hand sanitizer. ये तो अलाउ ही नहीं करेंगे लिख दिया है। ऊपर से मैं आपको सजेशन दे रहा हूँ कि जब भी आप वॉशरूम जाते हैं एग्जामिनेशन हॉल के अंदर या कहीं भी जाते हैं, छूते हैं, तो फेस मास्क बिल्कुल मत हटाइए और तुरंत अपना हैंड सैनिटाइज़र यूज़ कीजिए। वो लोग अप, वो लोग अपना उनके तरफ से हैंड सैनिटाइज़र देंगे आपको, लेकिन उसको यूज़ करने के बाद आप अपना हैंड सैनिटाइज़र भी फिर से यूज़ कर लेना। लेकिन जब आप सिस्टम के पास बैठेंगे जाके कंप्यूटर में, आपका जहाँ पे अलॉट हुआ होगा, तो वहाँ पे वो लोग हैंड सैनिटाइज़र नहीं देंगे, वहाँ पे आपको अपना हैंड सैनिटाइज़र यूज़ करना है, ठीक है फ्रेंड्स। और नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन देखिए, सेकंड नंबर पॉइंट में क्या लिखा है, अपना सेल्फ अटेस्टेड फोटोग्राफ आपको लेके जाना है, ठीक है। एक फ़ोटोग्राफ लेके जाना है, उसमें चिपका देना है आपको, पेस्ट कर देना है और उसको सेल्फ अटेस्ट कर देना है आपको, ठीक है। इसके बाद देखिए क्या लिखा है, वैलिड फ़ोटो आईडी प्रूफ लेके जाना है आपको। फ़ोटो आईडी प्रूफ एक लेके जाना है जिसपे आपका अच्छे से नाम दिख रहा होगा, फ़ोटो दिख रहा होगा और डेट ऑफ बर्थ वगैरह होगा, ठीक है। और ओरिजिनल होना चाहिए फ्रेंड्स, जेरोक्स फोटोकॉपी मत लेके जाना, ठीक है। तो एडमिट कार्ड और आईडी प्रूफ यही दोनों आपको लेके जाना है। उसके बाद वहाँ पे आपको क्या करना है, जब आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा तो उस दो पार्ट में होगा, ऊपर वाला पार्ट एक होगा, बीच में कट मार्क होगा और नीचे वाला पार्ट होगा। तो ऊपर वाला पार्ट वो लोग रख लेंगे और नीचे वाला पार्ट आपको दे देंगे, ठीक है। वो लोग बीच में से आपको बोलेंगे उसको फाड़ दो और उसको टीयर करने के बाद नीचे वाला पार्ट वो लोग रख लेंगे, ठीक है। और उस वहाँ पे आपको सिग्नेचर वगैरह करना होगा। ये देखिए वैलिड फोटो आईडी प्रूफ, आप वहाँ पे अपना Aadhaar card, PAN card, passport, driving licence, ठीक है, वोटर आईडी, स्कूल आईडी कुछ भी हो आप ले सकते हैं, गवर्नमेंट ऑथराइज्ड होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद देखिए क्या लिखा है, एग्जामिनेशन के बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ जो है आपको, हाँ, candidates will be allowed to bring their own mask, अपना खुद का मास्क लेके जाना है एग्जामिनेशन के टाइम में। However mask will have to be removed for taking. देखिए वो लोग मास्क नहीं देंगे यहाँ पे, कुछ एग्जामिनेशंस में मास्क वो लोग प्रोवाइड करते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, आपको अपना मास्क लेके जाना है, ठीक है फ्रेंड्स, अपना मास्क लेके जाना है और पहनना है। सिर्फ फोटोग्राफ के समय, फोटोग्राफ रजिस्ट्रेशन के समय वो लोग आपका फ़ोटो लेंगे, उसी टाइम पे, उसी टाइम पे आपको खोलना है, वरना आपका मास्क आपको नहीं खोलना है। अपना हैंड सैनिटाइजर स्मॉल साइज़ का लेना है, मैंने आपको बोला पचास एम एल का वही ले लीजिएगा, और अपना खुद का ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल भी आप लेके जा सकते हैं, पानी का बॉटल, ठीक है। ये रह गया। और उसके बाद क्या है, ये देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ फ्रेंड्स, वो लोग आपको बॉल पॉइंट पेन, वो लोग आपको पेन वगैरह नहीं देंगे, will be allowed to bring their own ball pens, ठीक है। आप अपना खुद का बॉल पेन लेके जा सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है, लेकिन उसका कवर ट्रांसपेरेंट होना चाहिए बिल्कुल। ऐसा यूज़ एंड थ्रो पेन जो आता है, यूज़ एंड थ्रो पेन जो आता है तीन रुपये वाला, वो मत लेना, उसका ट्रांसपेरेंट नहीं होता है। आप सिंपल पाँच रुपये वाला जो या छः रुपये वाला या दस रुपये वाला जो पेन आता है जिसमें ग्लास का कवर रहता है, बाहर से दिखता है रिफिल, वही वाला ले जाइए, ठीक है, वही बोल रहे हैं वो लोग। कोई भी अलग अलग तरीके का पेन हुआ जो कि नहीं दिखता है अंदर से, मतलब वैसा नहीं अलाउड है, स्ट्रेट वे लिखा हुआ है, ठीक है। आप वैसा ही पेन लेके जाना, अपना पेन लेके जाना। तो क्या क्या आपको लेके जाना है, आपका एडमिट कार्ड लेके जाना है आपको, ठीक है, एडमिट कार्ड प्लस आपको अपना एक बॉल पॉइंट पेन लेके जाना है जो कि ट्रांसपेरेंट होगा, हैंड सैनिटाइज़र लेके जाना है और मास्क लेके जाना है, इतना चीज़ आपको। और क्या है, वैलिड आईडी प्रूफ, ठीक है, इतना पांच चीज़ आपको लेके जाना है फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स।
इसके बाद देखिए और तो बाकी वगैरह आप पढ़ ही लेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट और कुछ है आप वेबसाइट में जाके देख सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है, आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद जो सारा एग्जामिनेशन में लिखा रहता है वही लिखा गया है। हाँ, और एक इंपॉर्टेंट मैं बता दे रहा हूँ आपको, देखिए एंट्री टाइम साढ़े आठ से लेकर साढ़े नौ तक इन्होंने रखा है, मतलब साढ़े आठ पे रिपोर्टिंग है और साढ़े नौ तक इनको एंट्री मिल सकता है आपको एग्जामिनेशन हॉल में। और ये है मॉर्निंग सेशन के लिए, और एग्जामिनेशन का टाइम है साढ़े नौ से साढ़े बारह, ठीक है। मेरे मानिए आप रिपोर्टिंग टाइम से एक घंटा पहले पहुंचिए एग्जामिनेशन सेंटर पे, ठीक है। साढ़े आठ पे लिखा है, आप बाई एट सेवन थर्टी पहुंच जाइए और बढ़िया से अपना एग्ज़ाम देके वापस आइए, ठीक है। इसके बाद जिनका सेकंड सेशन में है एग्जामिनेशन तो उनको एक से साढ़े एक के अंदर जाने दिया जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो उनका एक बजे से शायद होगा, तो आप बारह बजे के करीब पहुंच जाइए, बारह साढ़े बारह के करीब पहुंच जाइए, ठीक है। तो ये लिखा है, और क्या है, और तो कुछ ऐसे खास नहीं है। ये आपका, हाँ ये देखिए टाइमिंग्स वगैरह, टाइमिंग देख लीजिए फ्रेंड्स। मॉर्निंग बैच में जिन्होंने भी असिस्टेंट प्रोग्राम ऑफिसर और सीनियर स्टेनोग्राफर के लिए भरा है फॉर्म, तो इसमें देखिए प्रोग्राम ऑफिसर और सीनियर स्टेनोग्राफर, प्रोग्राम ऑफिसर वाला तो एक्सपीरियंस वाला मांगा गया था, सीनियर स्टेनोग्राफर असिस्टेंट जो भी भरे हैं लोग, ये तीनों एग्जाम, इन तीनों का मॉर्निंग शिफ्ट में होगा, ठीक है। देख रहे हैं आप, मॉर्निंग शिफ्ट में होगा साढ़े नौ से साढ़े बारह के बीच में। और इनका जो लेवल होगा एग्जामिनेशन का मैं आपको सब कुछ बताऊंगा अभी। देखिए 180 क्वेश्चंस आएगा, 180 क्वेश्चंस, ठीक है, 180 क्वेश्चंस आएगा आपका ऊपर वाले में, मतलब असिस्टेंट के एग्जामिनेशन में 180 क्वेश्चंस आएगा और सीनियर स्टेनोग्राफर में 120 क्वेश्चन आएगा। फिर नीचे देखिए assistant programme officer, junior stenographer और एलडीसी लोअर डिवीज़न क्लर्क, इन इन लोगों का एग्जाम होगा दो बजे से लेकर पाँच बजे तक, दो से पाँच, दो से छः, चार और दो से चार, ठीक है। तो असिस्टेंट प्रोग्राम ऑफिसर का होगा दो से पाँच, तीन घंटा, और बाकी दो लोगों का जूनियर स्टेनोग्राफर और एलडीसी का होगा दो से चार, ठीक है। टाइमिंग्स इन्होंने लिख दिया, आप देख सकते हैं। और 120 मिनट इनका रहेगा 180, 120, 120, मतलब जूनियर स्टेनोग्राफर और एलडीसी का 120 क्वेश्चंस रहेगा। और असिस्टेंट जिन लोगों ने अप्लाई किया है और सीनियर स्टेनोग्राफर, देखिए सीनियर स्टेनोग्राफर, जूनियर स्टेनोग्राफर और एलडीसी का 120 क्वेश्चन रहेगा, असिस्टेंट का रहेगा 180 क्वेश्चन। और इन लोगों को 120 क्वेश्चन जिन लोगों का है उनको दो दो घंटे टाइम मिलेगा, ठीक है, दो दो घंटे टाइम मिलेगा और तीन घंटा मिलेगा जिनका 180 क्वेश्चन है, ठीक है। और सिलेबस के बारे में थोड़ा मैं आपको बता दूंगा अभी क्वेश्चंस क्या कहाँ कहाँ से करना है, कैसे स्ट्रेटेजी फॉलो करना है। और दो मार्क मिलेगा आपको करेक्ट आंसर के लिए और नेगेटिव मार्किंग है पॉइंट टू फाइव मार्क्स। बिल्कुल चांस मत लीजिएगा, जो आपको आ रहा है वही करना, ठीक है फ्रेंड्स। अभी फ़िलहाल में देखा गया कि बहुत बच्चे आ भी नहीं रहे एग्जाम देने के लिए, आप बिल्कुल जाइए एग्जाम देने जाइए फ्रेंड्स, मैं बोलूँगा, ठीक है, एबसेंट मत होइए, क्योंकि बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। देखिए अभी तो जॉब्स निकल नहीं रहा है, जो निकल रहा है एग्जामिनेशन हो रहा है, आप बिल्कुल दीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। मेरा मानिए तो आप एग्ज़ाम दीजिए।
क्योंकि आजकल के ज़माने में गवर्नमेंट जॉब पाना बहुत मुश्किल है फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये सब इन्होंने कंप्यूटर का बारे में बताया है, मतलब वहाँ पे जो जैसा प्लेटफॉर्म होगा आपका एग्जामिनेशन का जो स्क्रीन रहेगा, जैसे उसमें क्या करना होता है, नेक्स्ट डन, ये सब बताया है, ये आप पढ़ लेंगे, ये आप जानते भी होंगे, मतलब ऑलमोस्ट सब लोग जानते ही होंगे, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। अब चलते हैं हमारा इंपॉर्टेंट चीज़ जो है एग्जामिनेशन पैटर्न और सिलेबस के बारे में हम देखते हैं, ठीक है। पहले देखिए, देखिए अब देखिए एग्जामिनेशन होगा कि नहीं, तो बिल्कुल होगा, क्योंकि ये रिपोर्ट, ये नोटिस निकला था इनके तरफ से, जो कि निकला था अगस्त 18 में, आपको दिख रहा है अगस्त 18 2020 में निकला था, ठीक है। क्या बोला था इन लोगों ने, बोला था कि देखिए has reviewed situation arising out of corona virus pandemic, various post के लिए करेंगे ये लोग, taking into account overall situation it has been decided to conduct, ठीक है। तो डिसाइड हो चुका था ऑलरेडी, 30 सितंबर को कंडक्ट करेंगे करके एग्जामिनेशन। और क्या लिखा है देखिए, सेकंड पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, कंफर्म्ड है, ठीक है, शेड्यूल कंफर्म्ड है, तो ये लोग कैंसिल कभी नहीं करेंगे। अभी फिलहाल में एनबीई का एग्जामिनेशन हुआ था, नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन का, इसका हुआ था जो कि कंफर्म हुआ था 31 अगस्त को, उन लोगों ने टेंटेटिव निकाला था और हो गया था एग्जाम। तो इसका भी उसी तरीके से होगा फ्रेंड्स, एग्जामिनेशन बिल्कुल होगा, ठीक है। आप ये सोच के चलिए, मान के चलिए एग्जामिनेशन होगा। तो इस दिन से जो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं उनका तो बहुत ही अच्छा होगा, लेकिन अभी भी किसने प्रिपरेशन नहीं स्टार्ट किया है, नहीं किया तो कर दीजिए फ्रेंड्स। मैं आपको स्ट्रैटेजी बता रहा हूँ और मैं आपको अपने चैनल पर पूरा आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मटेरियल दे रहा हूँ, प्रोवाइड कर रहा हूँ, जितना हो सके दे रहा हूँ फ्रेंड्स। Current Affairs का मैं मंथली वन लाइनर्स जो बोला था वो बना रहा हूँ, हर एग्जाम के लिए काम में आएगा, इस एग्जाम के लिए नहीं, हर एग्जाम के लिए काम में आएगा, ठीक है। तो अभी चलिए देखते हैं हम कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि है इसके बारे में, ठीक है, सिलेबस और प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी के बारे में। तो देखिए ये फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए आप, ये है आपका असिस्टेंट का, ठीक है। असिस्टेंट का देखिए जो निकला था, Notification छोड़िए अभी, नोटिफिकेशन तो जिन्होंने अप्लाई कर दिया होगा उनको पता ही होगा, मैं बता रहा हूँ, एक बार नज़र डाल लीजिए आप सिलेबस पे क्या क्या आ रहा है इसका। देखिए ये हम थोड़ा नीचे चले गए हैं, ऊपर चलते हैं, रुकिए, ये देखिए आ गया फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए एग्जामिनेशन पैटर्न में आपको बता दिया था क्या क्या है। देखिए जनरल इंटेलिजेंस आएगा आपका, ठीक है, जनरल इंटेलिजेंस आएगा आपका, कितना मार्क्स का, 45 क्वेश्चन आएगा, 90 मार्क का, ठीक है, 90 मार्क्स। 60 क्वेश्चन आएगा जनरल अवेयरनेस, और इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे, फाइनेंस और अकाउंटिंग, ये रहेगा आपका। जिन लोगों का फाइनेंस और अकाउंटिंग में कुछ थोड़ा एज है, मतलब कुछ जानते हैं वो लोग, तो उनके लिए तो अच्छा ही है, लेकिन जो लोग नहीं भी जानते हैं तो कहाँ से आपको पढ़ना है, क्या पढ़ना है, मैं आपको बताऊंगा, बिल्कुल बताऊंगा, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना है फाइनेंस और अकाउंटिंग के लिए, फाइनेंस और अकाउंटिंग के लिए काफ़ी सारे वेबसाइट्स हैं, आपको मिल जाएंगे। किसी वेबसाइट्स का नाम मैं यहाँ पे लेना नहीं चाहता क्योंकि शायद कॉपीराइट कुछ, उम, ऐसा हो, तो वेबसाइट्स का नाम मैं नहीं लूँगा, लेकिन बहुत सारे वेबसाइट्स आपको मिल जाएंगे, या फिर, अ, बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स भी आपको मिल जाएंगे जो कि इसके बारे में बहुत चीज़ दे रहे हैं। तो आपको क्या देखना है, आपको ऐसा नहीं कि पूरा कोर्स देखना है, बस आपको क्या देखना है, Current Affairs, आपको सर्च करना है Current Affairs और related to finance, banking awareness आप देख लीजिए, तब भी आपका काम बन जाएगा।
सेबी का एग्ज़ाम होता है, सेबी का एग्ज़ाम, और अभी फ़िलहाल में आपको पता होगा यूपीएससी का एक ईपीएफओ एग्ज़ाम हो, मतलब होने वाला है अगले अगले साल, ठीक है। तो उसका जो सिलेबस है ना फाइनेंस का, अकाउंटिंग का, वही एग्जैक्ट सिलेबस यहाँ पे रहेगा फ्रेंड्स। इतना लेवल नहीं रहेगा, लेवल ईजी रहेगा। तो मेरे हिसाब से अगर किसी का भी इसमें थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है, आप कुछ कुछ बेसिक चीज़ जो कि प्रीवियस मंथ का कर लीजिए। मतलब मैं बोल रहा हूँ जैसे कि आपका सितंबर में एग्ज़ाम होगा तो आप अगस्त का हंड्रेड परसेंट देख के चलिए, अगस्त, उसके बाद जुलाई देखिए, ठीक है, जुलाई और जून अगर हो सके तो देख लीजिए, नहीं तो जून छोड़ दीजिए आप। अगस्त, जुलाई और सितंबर का जितना दिन रह गया है ना, सितंबर थर्टी है ना, तो सितंबर बीस तक आप देख लीजिए, ठीक है, बीस या फिर नहीं, बीस नहीं, सितंबर पंद्रह तक आप देख लीजिए, ठीक है। तो देखिए आप क्या करिए, जुलाई, ठीक है, आप जुलाई से लेकर, जुलाई से लेकर सितंबर पंद्रह तक, ठीक है, ये आप देख लीजिए बैंकिंग अवेयरनेस, ठीक है। और Current Affairs जो आएगा जनरल अवेयरनेस में ज़्यादातर हिस्सा रहेगा Current Affairs का। टीसीएस एग्जामिनेशन लेगी बिल्कुल, और टीसीएस अगर लेगी तो इसमें मैं बता दे रहा हूँ करंट, शायद एग्जामिनेशन कौन लेगा ये क्लियर नहीं है, लेकिन जो भी लेगा एग्जामिनेशन, जो भी लेगा एग्जामिनेशन तो Current Affairs का बहुत इंपॉर्टेंस रहेगा फ्रेंड्स। Current Affairs का हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंस रहेगा, ठीक है। इसमें थोड़ा जनरल अवेयरनेस आने का कम चांसेस है, क्योंकि इसमें ये लोग फिनेंस और अकाउंटिंग इंक्लूड कर रहे हैं, तो इसीलिए Current Affairs का रहेगा। तो आप जीए पढ़ना छोड़ दिए, जीए जीके पढ़ना इतना ज़रूरत नहीं है इसके लिए, लेकिन Current Affairs मैं अभी मंथली वन लाइनर्स दे रहा हूँ आपको बना के। सितंबर थर्टी में एग्जाम है आपका, उससे पहले आपको मिल जाएगा बिल्कुल, ठीक है। PDF वगैरह बहुत अच्छे तरीके से मैं कवर करवाऊंगा, ऐसा कवर करवाऊंगा आपका दिमाग में छप जाएगा पूरा Current Affairs, ठीक है। ऐसे वीडियो में बनाऊंगा। लोग क्या करते हैं, वीडियो बनाते हैं लेकिन फिर बोल देते हैं बच्चों को पढ़ने के लिए, लेकिन इस बार मैंने कुछ नया प्लान किया आपके लिए। मैं एक ही वीडियो में, एक ही वीडियो में मान लीजिए दो पार्ट लेके आऊँगा मैं जुलाई के लिए, जुलाई मंथ के लिए दो पार्ट लेके आऊँगा। तो एक ही वीडियो में मैं क्या करूँगा, पहला पार्ट पढ़ाऊँगा, पहला पार्ट जो आपको करवाऊँगा उसमें जितने भी क्वेश्चंस होंगे क्वेश्चन आंसर्स के फॉर्मेट में नहीं, मैं पॉइंट वाइज वन लाइनर लेके आऊँगा आपके लिए, और हर टॉपिक में से स्टैटिक अवेयरनेस भी मैं ढूंढ ढूंढ के लाया हूँ फ्रेंड्स, बहुत मेहनत करके लाया हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो उसमें आपको मैं ऐसे करवाऊंगा कि एक ही वीडियो में मैं आपको पूरा पढ़ा दूंगा और उसके बाद पूरा एक बार आपको और एक बार रिवाइज भी करवा दूंगा, और एक इंटरेस्टिंग फॉर्मूला आपको बताऊंगा, रामबाण बताऊंगा, जिससे कि आप Current Affairs पढ़ने का नज़रिया आपका बदल जाएगा, आज से हर एग्जामिनेशन के लिए बदल जाएगा। और वीडियो कैसे देखना है Current Affairs का वो भी मैं बताऊंगा उस Current Affairs के वीडियो में, सेशन में, ठीक है। तो स्टे ट्यून्ड फ्रेंड्स, तैयार होकर बैठिए, कमर कस लीजिए, आप मैथ्स और न्यूमेरिकल एबिलिटी बहुत ईजी आएगा इसमें, ठीक है। न्यूमेरिकल एबिलिटी जो दिख रहा है ना आपको, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड 45 क्वेश्चन, 45 क्वेश्चन मिला के आएगा। न्यूमेरिकल एबिलिटी और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड बैंकिंग लेवल का रहेगा, एसएससी लेवल का भी रहेगा। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो लिखा है वो एसएससी सॉरी बैंकिंग का है और न्यूमेरिकल एबिलिटी है एसएससी लेवल का, ठीक है। दोनों का आप एसएससी का अभी जो फिलहाल में एग्जामिनेशन हुआ है, एसएससी सी फिलहाल मैं नहीं बोल रहा हूँ मैं, एसएससी सीजीएल का, एसएससी सीजीएल का आप असिस्टेंट के लिए प्रीवियस, प्रीवियस पाँच साल का क्वेश्चन लगा के चले जाइए मैथ का, 2015 से लगा लीजिए। अगर आपको टाइम नहीं होता है प्रीवियस दो साल का लगा लीजिए, 2018, 2018 और 2019 का कर लीजिए, ठीक है, काफ़ी है आपके लिए, इससे बाहर नहीं जाएगा। और बैंकिंग का जस्ट अभी जो जो एग्ज़ाम हुआ है 2019 में वो कर लीजिए, बस काम बन जाएगा। बैंकिंग का अगर आपको ट्रिक्स चाहिए कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, जो भी एग्जामिनेशन अगर दे रहे हैं कोई इसका ट्रिक्स चाहिए आपको तो मैं बैंकिंग का ट्रिक्स बना के भेज दूंगा, वीडियो बना के। बैंकिंग का छोटे-छोटे टॉपिक होता है जो कि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अभी आप नोट कर लीजिए क्या-क्या टॉपिक आपको पढ़ना है। देखिए मैथ्स में वैले, वैसे इन लोगों ने दे दिया है अपना सिलेबस, तो वहाँ से हम देख लेंगे, बेटर रहेगा, ठीक है, वहाँ से हम देख लेंगे, इसका नीचे सिलेबस है। और इंग्लिश ग्रामर ये तो एसएससी का प्रीवियस ईयर आप एक दो साल का जितना हो सके उतना पढ़ लीजिए, आपका हो जाएगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पूरा क्वेश्चंस उसी पैटर्न में आपको मिलेगा। देखिए इन्होंने इस सिलेबस दिया है, रीजनिंग में इन्होंने दिया है क्या, वर्बल रीजनिंग रहेगा आपका, नॉन वर्बल रहेगा, analogies, similarities, difference, judgement, decision, पूरा देखिए फ्रेंड्स, पूरा ये आपका एसएससी पैटर्न में ही है, पूरा एसएससी पैटर्न का ही सिलेबस है। देखिए फ्रेंड्स पूरा एसएससी का, मैं आपको जूम कर दे रहा हूँ, देखिए पूरा एसएससी सिलेबस ही है यहाँ पे। मेमोरी, विजुअलाइजेशन, डिसीजन मेकिंग, ठीक है, डिस्क्रिमिनेशन, डिकोडिंग, कोडिंग, डिकोडिंग, देखिए ये कोडिंग डिकोडिंग है, इसका शॉर्ट ट्रिक्स मैं आपको दे दूंगा अगर आप बोलेंगे तो। कोई अगर कमेंट करेगा किसको चाहिए, देखिए फ्रेंड्स अगर आप बोलेंगे तो मैं मेहनत करने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ आपके लिए, ठीक है। और कोई इसके लिए मतलब अप्लाई नहीं किए हैं, वैसे मैं लेके आऊँगा वीडियो धीरे धीरे, लेकिन फ़िलहाल मैं अभी अगर आपको चाहिए, इमीडिएटली चाहिए कुछ दिनों के अंदर, तो मैं आपको जो भी ट्रिक्स आप बोलेंगे, सिलोलिज्म का ट्रिक्स, कोडिंग डिकोडिंग का ट्रिक्स, ठीक है, और आपको जो है सीरीज़ कैसे पज़ल सॉल्व करते हैं, इजी पज़ल्स वगैरह, ब्लड रिलेशन के बारे में ट्रिक्स दे दूंगा आपको, ठीक है। और ये जो है पैटर्न फोल्डिंग अनफोल्डिंग, इसके बारे में भी आपको क्वेश्चंस ले आऊँगा अगर आप बोलेंगे तो, ठीक है। जो जैसे आप कमेंट करेंगे जिस टॉपिक पर मैं ले आऊँगा, लेकिन बहुत इजी रहेगा फ्रेंड्स, ये मान के चलिए बहुत ईजी रहेगा। जिस जिन्होंने एसएससी का सिलेबस का प्रिपरेशन किया है, जिन्होंने बैंकिंग का कुछ कुछ टॉपिक्स, बैंकिंग का ये लोग मेरे को लग रहा है, लेकिन बैंकिंग में रीजनिंग में बैंकिंग नहीं टच करेगा, ठीक है। कुछ कुछ है जैसे कि कोडिंग डिकोडिंग वगैरह छोटा छोटा है, वो कोडिंग डिकोडिंग शायद करे, शायद करे बैंकिंग का, वरना पूरा एसएससी लेवल का है। मेरा मानिए रीजनिंग में आप बैंकिंग का देखने का ज़रूरत नहीं है आपको, सिर्फ एसएससी लेवल का क्वेश्चन देख के जा-, जाइए, प्रीवियस दो साल का कर लीजिए, मोर देन सफिशिएंट है, आपका मार्क्स पक्का आएंगे इसमें। और ये पूरा मार्क फेचिंग सेक्शन है, ठीक है, यहाँ पे मार्क पूरा आपका आना चाहिए। कितना मार्क का है देखिए, ये रीजनिंग है आपका कितना 45 90 मार्क्स का है, दो दो मार्क्स का है फ्रेंड्स। तो 45 90 मार्क्स में से एटलीस्ट यहाँ पे आपको कितना गेन करना है, 80 प्लस आपको टारगेट करके चलना है, ठीक है फ्रेंड्स, 80 प्लस देखिए। और जनरल अवेयरनेस में ये मैं आपको करवा दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, Current Affairs करवा दूंगा पूरा। क्वांटिटेटिव में देखिए थोड़ा बैंकिंग टच कर सकता है यहाँ पे, इसका भी सिलेबस नीचे है देखिए। और इंग्लिश में देखिए, इंग्लिश में तो बहुत ईजी है, इंग्लिश में यहाँ पे पूरा ईजी रहेगा, प्रीवियस ईयर करके जाइए और कुछ सोचने का ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है। इंग्लिश में 60 में से कम से कम 45 लाना है आपको, 45 से 40 से 45 फ्रेंड्स, ठीक है। सिलेक्शन के लिए पोस्ट थोड़ा कम है, चार ही पोस्ट है इसमें जनरल का, टोटल सात पोस्ट है, तो उस हिसाब से आपको थोड़ा प्रिपरेशन करना है, अच्छा मार्क्स लाना है। इसके बाद कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी वगैरह है टायर में, बाद में देखेंगे, पहले सी बी टी वन का देखते हैं हम, ठीक है। जनरल अवेयरनेस में देखिए, जनरल अवेयरनेस में तो बेसिकली ये सिलेबस होता है। जनरल अवेयरनेस का आप टेंशन लेना छोड़ दी, छोड़, छोड़ दीजिए पूरा, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है हिस्ट्री, कल्चर, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, ठीक है, ये लिखा हुआ है। ये इन लोगों ने जो लिखा हुआ है ना, ये इन लोगों ने जो लिखा हुआ है ना हिस्ट्री, कल्चर, ज्योग्राफी, ये बस आपको भ्रम करने के लिए लिखे हैं फ्रेंड्स ये लोग। पूरा Current Affairs से आएगा, मैं बोल रहा हूँ पूरा Current Affairs से आएगा। हाँ, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये जो हिस्ट्री, कल्चर, ज्योग्राफी लिखा हुआ है, ये किस तरीके से वो लोग डालेंगे, वो लोग Current Affairs से रिलेटेड ही डालेंगे। मान लीजिए Current Affairs से रिलेटेड कुछ हिस्ट्री का चीज़ हुआ है अभी फ़िलहाल में, जैसे कि अभी फ़िलहाल में जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है उसका एक साइट का कुछ खुदाई का मतलब ऐसे कुछ चल रहा था, तो उसके बारे में कुछ जानकारी पता चला है, तो उसी हिसाब से उसको डाल देंगे स्टैटिक के में। और ज्योग्राफी में कुछ ऐसा हुआ है, इकोनॉमिक्स में ऐसा कुछ हुआ है, तो उससे रिलेटेड Current Affairs बन जाएगा, मतलब उस Current Affairs से रिलेटेड स्टैटिक अवेयरनेस बन जाएगा, तो उस तरीका का है, ठीक है। पूरा मैं आपको कवर करवाते चलूँगा, पूरा आप Current Affairs का सेशन मेरा देख लीजिए, उसमें से पूरा स्टैटिक, हर Current Affairs का क्या-क्या स्टैटिक पॉइंट बन सकता है फ्रेंड्स, आप एक बार देख के देखना फ्रेंड्स, आपका पूरा मज़ा आ जाएगा आपको एक बार में, और आपको Current Affairs पढ़ने का ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। जितने आने वाले आगे एग्जाम्स है, ये जो जो Current Affairs मैं करवाऊंगा जी जिस मंथ का, आप मान के चलिए उन उसमें से आपका एक नंबर भी नहीं कट होगा, ठीक है। एक नंबर जैसा तरीका मैं बताऊंगा ना, ऑसम तरीका है फ्रेंड्स, ऑसम तरीका मैं बोलूँगा उसको, ठीक है। आप बस देखना फ्रेंड्स, आप कमेंट कर दीजिए किस टॉपिक पे आपको चाहिए, मैं बता दूंगा। ये देखिए फाइनेंस, फाइनेंस का इन लोगों ने दिया है कुछ, ठीक है। फाइनेंस का जैसे कि बेसिक चीज़ ही आएगा, अगर कोई कोई जानता है, अगर पढ़ना भी चाहता है तो बेसिक पढ़ना, ज़्यादा अंदर मत जाना। जैसे कि जनरल एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स, आपको वीडियो मिल जाएगा, पूरा वीडियो इसका मिल जाएगा। अगर आप बोलेंगे तो मैं एक वीडियो भी आ, मतलब कमेंट कर दूंगा अपने सेक्शन में, ठीक है, उसको आप देख लेना। इसके बारे में वीडियो में दे दूंगा आपको कहाँ कहाँ से आपको फॉलो करना है मैं बता दूंगा, आप कर लेना, ठीक है। अगर किसी को चाहिए तो अब मेरे को कमेंट कर देना कमेंट सेक्शन में। और अकाउंटिंग का प्रिंसिपल्स ये वगैरह सब आते हैं, ठीक है। अब देखिए इंडियन इकोनॉमी, इंडियन इकोनॉमी वही है, पूरा बेसिक इकोनॉमी आएगा आपका, जैसे कि क्या है ग्रोथ रेट, नेशनल इनकम क्या है, सबका फॉर्मूला देख लेना, जीडीपी का फॉर्मूला, जीएनपी का फॉर्मूला, ये सब वगैरह आएगा। और कुछ जैसे कि रोल्स है, उसके बाद इन्फ्लेशन क्या होता है, पॉवर्टी क्या होता है। अभी फ़िलहाल में Current Affairs में इकोनॉमिक्स से क्या चल रहा है वही चीज़ आएगा फ्रेंड्स, मैं आपको बोल रहा हूँ ना। तो Current Affairs आप देख लीजिए, आपको कुछ करने का ज़रूरत ही नहीं है ज़्यादा चीज़। और कुछ बेसिक डेफिनेशन आप देखना चाहते हैं स्टैटिक में से, तो मैं उसके लिए आपको वेबसाइट्स और लिंक्स आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए मनी एंड बैंकिंग ये गया। अब देखिए क्वांटिटेटिव में इन्होंने क्या दिया है, पूरा बेसिक तो मेरे को दिख ही रहा है कि बैंकिंग लेवल का और एसएससी लेवल का सेम है, आपको जो पढ़ते हैं वही है। देखिए whole number, decimal, fraction, relationships, numbers, percentage, ये सब एनटीपीसी और एसएससी का सिलेबस है, ठीक है। Ratio, proportion, square roots, average, interest, profit loss, discount, partnership, ये देखिए पार्टनरशिप इन्होंने ऐड कर दिया है, मतलब थोड़ा बैंकिंग टच करेंगे लोग, ठीक है। और time and work, time distance, basic algebra, algebra कर दिया इन्होंने, तो थोड़ा ये लोग एल्जेब्रिक इक्वेशंस, मतलब जो एसएससी लेवल का जो ट्रेडिशनल एग्जाम होता है वो उसको भी टच कर रहे हैं। और देखिए कुछ कुछ है जैसे कि एलिमेंट्री सर्ड्स, ग्राफिक इक्वेशंस, ये सब वगैरह थोड़ा इन्होंने इंक्लूड कर दिया है, लेकिन इतना मुश्किल नहीं आएगा फ्रेंड्स। मेंसुरेशन का है, ठीक है, मेंसुरेशन का है। मेंसुरेशन का अगर आप बोलोगे तो मैं फॉर्मूला आपको दे दूंगा पूरा, टू डी का फॉर्मूला दे दूंगा, ठीक है। ट्रायंगल, क्वाड्रिलेटरल, रेगुलर पॉलीगन्स, इसमें से रिलेटेड जो भी फॉर्मूला है, right prism, right circular cone, सभी का फॉर्मूला का एक PDF बना के आपको दे दूंगा। बस फॉर्मूला पढ़ लीजिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन आप लगा लेंगे, मैं मेरे को हंड्रेड परसेंट भरोसा है आप पे, आप लगा लेंगे, बिल्कुल लगा लेंगे, इसमें कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं आएगा, ठीक है। और इन सब में से कोई भी टॉपिक में आपको कुछ प्रॉब्लम है, कोई कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है, ट्रिक चाहिए तो मेरे को बताइए, ट्रिक्स के जरिए मैं आपको बता दूंगा उसमें कैसे ईजिली क्वेश्चन आप सॉल्व करेंगे उसमें से, ठीक है। इसके बाद देखिए इंग्लिश में, इंग्लिश में तो कुछ है ही नहीं, मैं आपको बोला था प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लेंगे, ईडियम फ्रेजेस इंपॉर्टेंट क्या है इंग्लिश में मैं लिख देता हूँ आपके लिए, ईडियम फ्रेजेस इंपॉर्टेंट है, पढ़ लेना आप। उसके बाद आप क्या पढ़ना, सिनोनिम्स एंटोनिम्स कवर कर लेना, प्रीवियस ईयर का पूरा कवर कर लेना, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन कवर कर लेना, ठीक है। और क्या है, error, error sentence, sentence improvement, sentence improvement important है। और नैरेशन कर लेना फ्रेंड्स, बिल्कुल नैरेशन छोड़ के मत जाना, नैरेशन और एक्टिव पैसिव वॉइस, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट है, टॉपिक में बता दे रहा हूँ, ये सब आप देख के चले जाइए, प्रीवियस ईयर का आपका इंग्लिश पूरा रेडी हो जाएगा, ठीक है। ये फ्रेंड्स हो गया आपका असिस्टेंट के लिए। तो इसमें आपको मिलेगा कितना टाइम मिलेगा देख लीजिए, ये तो हम देखें ही नहीं। टाइम देखिए, टाइम इसमें आपको 180 मिनट्स मिलेगा, तो बहुत टाइम है फ्रेंड्स। क्वेश्चन कितना है, 180 क्वेश्चन है, देखिए 45 इसका हो गया, 60 इसका हो गया, 45, 40, 60, 30, कितना हो गया 180 क्वेश्चन और 180 ही मिनट आपको। सफिशिएंट टाइम है, मोर देन सफिशिएंट टाइम है फ्रेंड्स, ठीक है। अच्छे से एग्जाम कीजिए।
और इसमें टारगेट कीजिए कितना, टारगेट कितना कीजिए आप, इसमें से 90 मार्क्स है, 90 में से आप टारगेट कीजिए कम से कम, कम से कम मैं बोला ना रीजनिंग में मार्क आपका उठाएगा। देखिए 80 प्लस टारगेट कीजिए इसमें 80, ठीक है, 80 प्लस। और इसमें आपका जो 120 मार्क का है, 120 मार्क, इसमें थोड़ा गड़बड़ा जाएगा मामला कहीं कहीं, तो इसमें थोड़ा लो लेके चलता हूँ। फिर भी मैं जो Current Affairs आपका कराऊंगा उसमें से एक मार्क आपका नहीं जाना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसमें आपको कितना टारगेट करना है, बच्चे यहाँ पे फंसेंगे लेकिन मैं आपको फंसाने नहीं दूंगा यहाँ पर फ्रेंड्स। देखिए फाइनेंस और अकाउंटिंग का जो आएगा कुछ कुछ टॉपिक आपको बेसिक करना पड़ेगा, मैं आपको लिंक दे दूंगा, लेकिन बाकी जो Current Affairs का पार्ट है उसमें से रिलेटेड वो मैं पूरा करवा दूंगा। तो उसमें आपको हंड्रेड ट्वेंटी में से, हंड्रेड ट्वेंटी में से मैं बोल रहा हूँ सेवेंटी फाइव के अराउंड, सेवेंटी, सेवेंटी अराउंड, सेवेंटी अराउंड आपको लाना पड़ेगा, ठीक है। सेवेंटी अराउंड टारगेट कीजिए इसमें। और फिर क्वांट का है, क्वांट का जो है नाइन्टी मार्क्स, क्वांट का नाइन्टी मार्क्स में से आपको लाना पड़ेगा कितना फ्रेंड्स, क्वांट का नाइन्टी में से आपको कम से कम लाना पड़ेगा फ्रेंड्स कितना, सेवेंटी फाइव, ठीक है, सेवेंटी फाइव। और इंग्लिश का जो सिक्सटी है उसमें मैं आपको बोला था फोर्टी। देखिए इतना आपका एक सौ बीस हो गया, ये एक सौ बीस सात कितना हो गया एक सौ नब्बे, और एक सौ नब्बे और सात दो सौ साठ, दो सौ साठ, दो सौ पैंसठ, ठीक है, दो सौ पैंसठ, तो एक सौ अस्सी। ये मार्क्स टोटल कितने हैं आपके, एक सौ बीस और ये नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी, ठीक है, अस्सी बारह कितना हो गया अट्ठाईस तीस, तीन सौ, तीन सौ साठ, ठीक है, तो ये हो गया तीन सौ साठ मार्क्स। तो तीन सौ साठ में से कम से कम आपको फ्रेंड्स आपको कितना लाना पड़ेगा, तीन सौ साठ मार्क्स में से मैं बोल रहा हूँ आपको अराउंड, आपको अराउंड कितना लाना पड़ेगा कट ऑफ क्लियर करने के लिए, टू एट्टी प्लस तो लाना ही पड़ेगा फ्रेंड्स। मैं अभी जितना बोला आपका टू सिक्सटी हुआ, तो आप और कहीं पे कुछ कुछ मार्क्स ऐड कर सकते हैं, आपका टू एट्टी जाएगा, मैं बोल रहा हूँ कट ऑफ इसके ऊपर जाएगा फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स मैं अभी से कट ऑफ आपको बोल दे रहा हूँ, लेकिन ऑफिशियल नहीं है फ्रेंड्स, ऐसे मत मान के चलना कि ये कट ऑफ हो जाएगा, लेकिन आप इतना टारगेट करके चलो फ्रेंड्स, ठीक है। इतना तो जाता ही आजकल जितना कंपटीशन है, ठीक है, और पोस्ट के हिसाब से मैं बता रहा हूँ। अभी चलते हैं फ्रेंड्स, देखिए जो बाकी हमारा एलडीसी है, जूनियर असिस्टेंट है और सीनियर असिस्टेंट है, तीनों के लिए पैटर्न लगभग सेम रहेगा, पूरा पूरा पैटर्न सेम है तीनों के लिए, ठीक है। मैं आपको बता दे रहा हूँ पैटर्न, ये देखिए थोड़ा डिफरेंस है असिस्टेंट से, वो ग्रेजुएशन लेवल का है, ये थोड़ा उससे कम C H S L level का आप मान के चलिए। इसमें से जो भी आप करेंगे, जो जिन्होंने भी ये पोस्ट अप्लाई किया है वो लोग C H S L level का पढ़ के जाइए, ठीक है, C H S L level का आप पढ़ के जाइए। और जिन्होंने असिस्टेंट के लिए किया है वो लोग सी जी एल लेवल का पढ़ के जाइए, ठीक है। तो इसका हम चलते हैं अभी देखिए एग्जामिनेशन पैटर्न पर। ये देखिए एग्जामिनेशन पैटर्न फ्रेंड्स, इसका वही सेम है, पैटर्न तो वही है, मतलब जी के जी एस है। यहाँ पे देखिए इन्होंने फाइनेंस फाइनेंस वगैरह नहीं दिया, जो, जो लोग इसमें अप्लाई किए हैं उनका तो बल्ले बल्ले है अभी फ्रेंड्स। देखिए अभी तो मैं करवा ही रहा हूँ, आपको बोला हूँ Current Affairs और GK पूरा कवर करवा दूंगा, आप टेंशन मत लीजिए, इस सेक्शन का टेंशन आप छोड़ दीजिए पूरा, ठीक है। मेरा वीडियोस देख लेंगे, आपका हो जाएगा।
और क्वांट रीजनिंग इंग्लिश पूरा एसएससी का क्वेश्चन कर लीजिए, बैंकिंग का छूने का ज़रूरत नहीं है। कुछ कुछ बैंकिंग का थोड़ा थोड़ा देख लीजिए, जैसे कोडिंग डिकोडिंग वगैरह छोटा मोटा, नहीं तो पूरा आप एसएससी का कर, कर, करके जाएंगे ना, आपको कोई टेंशन नहीं होगा। इसमें 120 मिनट्स रहेगा आपका, ठीक है। और मार्क्स कितना रहेगा, 180 मार्क्स। क्वेश्चन कितना रहेगा, 90 क्वेश्चन। तो 90 क्वेश्चन, सॉरी 90 नहीं 120, वही 120 क्वेश्चन, ठीक है, और 120 मिनट, ठीक है, सफिशिएंट टाइम है, एक क्वेश्चन को एक मिनट देंगे आप। और मार्क्स कितना है आपका, 240 मार्क है, ठीक है। 240 में से यहाँ पे फिर से मैं बोलूँगा 180 प्लस टारगेट कीजिए फ्रेंड्स, 180 प्लस, ठीक है, गेम में बने रहने के लिए। इसका सिलेबस देखिए, सिलेबस बहुत ईजी है, fill in the blanks, error, synonyms, antonyms, वही मैं जो आपको बोला इंग्लिश में वही पढ़ के चले जाना प्रीवियस असिस्टेंट के लिए, मोर देन एनफ है। रीजनिंग में इसका तो पूरा ही आप एसएससी लेवल पढ़ लीजिए, कोई टेंशन नहीं है। और मैथ्स में देखिए आप होल नंबर, फ्रैक्शन, वही सेम सिलेबस है फ्रेंड्स, सेम सिलेबस है। मेंसुरेशन, ट्रिगोनोमेट्री यहाँ उन्होंने अलग अलग लिख दिया, वहाँ पे लगा के लिख दिया था, ठीक है, एक साथ लिख दिया था तो हमको थोड़ा लग रहा था। तो अगर आपको इसमें से किसी का भी फॉर्मूला चाहिए मेंसुरेशन, ट्रिगोनोमेट्री मैं आपको पूरा प्रोवाइड कर दूंगा फ्रेंड्स, चार्ट पढ़ लेना बस, मोर देन सफिशिएंट है फ्रेंड्स। इसके बाद GK देखिए कब कवर हो जाएगा पूरा, और इसके बाद स्किल टेस्ट वगैरह उन लोगों ने दे, दे रखा है, वो बाद में हम चेक करेंगे, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, जी जान लगा दीजिए फ्रेंड, बोलो ना, नौकरी, सरकारी नौकरी पाना आज के ज़माने में बहुत बड़ी बात है फ्रेंड्स, ठीक है। आजकल जो मतलब प्राइवेट, अ, में जो काम कर रहे हैं उनका जैसे, अ, हो गया है आजकल, तो आप खुद ही समझ सकते हैं, प्लस आप समझदार खुद ही हैं, समझदार को इशारा ही काफ़ी होता है, मैं बोलता हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। तो जी जान लगा दीजिए और लग जाइए एग्जामिनेशन में के तैयारी पे। और मैं आज का वीडियो ख़त्म करता हूँ यहाँ पे, थोड़ा लंबा हो गया वीडियो, आप टाइम वेस्ट मत कीजिए और चैनल पर बने रहिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, बेल बटन दबा दीजिए इस Notifications के लिए, और TELEGRAM ग्रुप में जुड़ जाइएगा, TELEGRAM का लिंक मैं दे दूंगा चैनल के डिस्क्रिप्शन पे, ठीक है। वहाँ से आप PDF वगैरह पढ़ सकते हैं। मैंने कुछ वीडियोस अपलोड किया है वहाँ पे, कुछ PDF अपलोड किया है, वो बिल्कुल आप पढ़ लीजिए, आपका काम में आ जाएगा। उसमें Current Affairs का भी कुछ PDF है, एक दो PDF, और GK का भी PDF है बहुत सारा, ठीक है। आप देख लीजिए फ्रेंड्स और बने रहिए चैनल पे। आपको मैं वादा करता हूँ Current Affairs GK बाहर नहीं जाने देंगे, और ऐसा तरीका आपको बताऊंगा पूरे यूट्यूब के हिस्ट्री में किसी ने नहीं बताया होगा ऐसे पढ़ने के लिए, ठीक है। आपका पूरा मतलब एक ही बार में आपका पूरा माइंड में छप जाएगा फ्रेंड्स, प्रिंट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, ठीक है। तो आज का वीडियो ख़त्म करता हूँ friends, thank you for watching the video. पूरा देखिए और लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए जो भी इस एग्ज़ाम को भरे हैं, उनके लिए इंपॉर्टेंट है ये। और ठीक है फ्रेंड्स, अपना ख्याल रखिए, अच्छे से रहिए, कोरोना के काल में बाहर मत जाइए और पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए एंड पढ़ते रहिए। मैं यही बोलूँगा फ्रेंड्स आपको। जय हिंद, जय भारत। मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.